तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel education point में। तो आज हम आपके लिए लेके आए कृषि पर्यवेक्षक भर्ती 2024 से संबंधित एक मॉडल पेपर के बारे में, जिसमें हम 25 क्वेश्चन आपके लिए लेके आए राजस्थान जीके से संबंधित। तो देखते हैं आज के क्वेश्चन को। पहला प्रश्न हमारा ये रहा, टपूकड़ा तथा भिवाड़ी जो औद्योगिक क्षेत्र हैं वह किस जिले में आते हैं? खैरथल तिजारा, अलवर, सलूम्बर, शाहपुरा। तो टपूकड़ा और भिवाड़ी जो औद्योगिक क्षेत्र हैं वह किस जिले में आते हैं? तो नवीन जिलों के गठन के बाद ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा खैरथल तिजारा जिले में ये आते हैं। आगे देखते हैं, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर दो, चित्रकार अली रज्जा, हमीद रुकनुद्दीन, रामलाल का संबंध किस चित्र शैली से है? मेवाड़ शैली, किशनगढ़ शैली, बीकानेर शैली और मारवाड़ शैली। तो ध्यान रखना है तो अली रज्जा, हमीद रुकनुद्दीन और रामलाल, इन तीनों का संबंध है ऑप्शन नंबर सी बीकानेर शैली से। ठीक है, आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो साथ के साथ में आपको भी कमेंट करके बताना है आपको कौन सा आंसर होगा इसमें। और क्वेश्चन नंबर है तीन, लोक देवता रामदेव जी का जन्म कहाँ हुआ? जैसलमेर में, बीकानेर में, बाड़मेर में और उदयपुर में। तो लोक देवता जो रामदेव जी हैं उनका जन्म हुआ था ऑप्शन नंबर सी बाड़मेर में, और बाड़मेर में स्थान है उड्डू काश्मीर। ठीक है, तहसील है शिव तहसील और जिला है बाड़मेर। और इनका जो प्रमुख मंदिर है वह है आपके रामदेवरा, जो कि जैसलमेर में है। दोनों चीज़ें ध्यान रखनी है। और राजस्थान के एकमात्र लोक देवता जो एक कवि भी थे। आगे देखते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर चार, राजसमंद जिले का शुभंकर है पेड़िया, शाहीन, उदबिलाव, मरुलोमड़ी। तो राजसमंद जिले का शुभंकर क्या है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पेड़िया। शाहीन जो है वह आपके सीकर जिले का शुभंकर है। उदबिलाव जो है वह आपके कोटा जिले का शुभंकर है। और मरुलोमड़ी जो है वह आपके बाड़मेर जिले का शुभंकर है। आगे देखते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर पाँच, चैती दशमी गुलाब की खेती कहाँ की प्रसिद्ध है? कुंभलगढ़, किलुंड, खमनौर, रेलमगरा। तो चैती दशमी गुलाब की जो खेती है वह है आपके ऑप्शन नंबर सी खमनौर की प्रसिद्ध है, जो कि आपके राजसमंद जिले में स्थित है। ठीक है, आगे देखते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर छः, किस दुर्ग के बारे में कहा गया है कि नीचे से ऊपर देखने पर खीर नहीं गिर की पगड़ी नीचे गिर जाती है? ठीक है, यहाँ पर है गिर।
चित्तौड़गढ़ दुर्ग, मेहरानगढ़ दुर्ग, सिवाना दुर्ग और कुंभलगढ़ दुर्ग। तो यह कथन किस दुर्ग के बारे में कहा गया है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में। और यहाँ दो प्रमुख दुर्ग है बारे में ध्यान रखना है उनके, मेहरानगढ़ दुर्ग है जो है आपके जोधपुर शहर में, जोधपुर शहर में वर्तमान में नवीन जिलों के गठन के बाद। और सिवाना दुर्ग जो है वह है आपके नवीन जिलों के गठन के बाद बालोतरा जिले में। ये दोनों प्रश्न भी आपको ध्यान में रखते हैं। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर सात, भीलवाड़ा जिले का शुभंकर है चौसिंगा, कब्र बिज्जू, भेड़िया और मोर। तो भीलवाड़ा जिले का शुभंकर क्या है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मोर। भेड़िया जो है वह आपके राजसमंद जिले का शुभंकर है। कब्र बिज्जू जो है वह आपके उदयपुर जिले का शुभंकर है, ठीक है। और जो चौसिंगा है वह आपके चित्तौड़गढ़ जिले का शुभंकर है। आगे देखते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर आठ, एशिया का वियना किसे कहते हैं? उदयपुर को, चित्तौड़गढ़ को, राजसमंद को, भीलवाड़ा को। तो एशिया का वियना या फाउंटेन तथा माउंटेन का शहर या झीलों की नगरी, ये सभी किसके उपनाम है? ऑप्शन नंबर ए उदयपुर के। और भीलवाड़ा के बारे में भी ध्यान रखना है कि एक तो अभ्रक नगरी, वस्त्र नगरी, राजस्थान का मैनचेस्टर आदि नाम है भीलवाड़ा जिले के, ठीक है। और राजस्थान का गौरव कहते हैं हम चित्तौड़गढ़ जिले को। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर नौ, शुक्र नीति के अनुसार सर्वश्रेष्ठ दुर्ग हैं ओदुक दुर्ग, पारिख दुर्ग, सैन्य दुर्ग और वन दुर्ग। तो शुक्र नीति के अनुसार सर्वश्रेष्ठ दुर्ग कौन सा है? तो यह हो जाएगा आपके ऑप्शन नंबर सी सैन्य दुर्ग, ठीक है। और ध्यान रखना है शुक्र नीति के अनुसार दुर्गों के प्रकार कितने हैं? तो शुक्र नीति के अनुसार दुर्गों के प्रकार है नौ। उसी प्रकार बात करें तो कौटिल्य के अनुसार दुर्गों के प्रकार कितने हैं? तो कौटिल्य के अनुसार दुर्गों के प्रकार है चार। मनुस्मृति के अनुसार दुर्गों के प्रकार कितने हैं? तो मनुस्मृति के अनुसार दुर्गों के प्रकार है छः। ये तीनों चीज़ें भी ध्यान रखनी है। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर दस, जयसमंद झील किस जिले में स्थित है? उदयपुर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, सलूम्बर। तो जयसमंद झील जो है वह नवीन जिलों के गठन के बाद ऑप्शन नंबर डी सलूम्बर जिले में स्थित है, ठीक है। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो ग्यारहवां प्रश्न है हमारा, हुरडा सम्मेलन कब आयोजित हुआ? 1730 में, 1732 में, 1734 में और 1736 में। तो हुरडा सम्मेलन जो है वह आपके आयोजित हुआ था ऑप्शन नंबर सी 1734 ईस्वी में। और वर्तमान में हुरडा सब जो सम्मेलन हुआ था वह हुरडा स्थान किस जिले में है? तो शाहपुरा जिले में है।
यह इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गठन के बाद नवीन जिलों के गठन के बाद परिवर्तित स्थान है ये। ठीक है, आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर बारह, मेमंद आभूषण पहना जाता है हाथ में, नाक में, सिर में, पैर में। तो जो मेमंद आभूषण है वह कहाँ पर पहना जाता है? तो ये पहना जाता है आपके ऑप्शन नंबर सी, सिर में। ठीक है, आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर तेरह, लसाड़िया का पठार किस जिले में स्थित है? डूंगरपुर, सलूम्बर, उदयपुर और चित्तौड़गढ़। तो लसाड़िया का पठार यह किस जिले में स्थित है? तो लसाड़िया का पठार जो है वह पहले उदयपुर जिले में आता था, लेकिन नवीन जिलों के गठन के बाद ऑप्शन नंबर बी सलूम्बर जिले में आता है। ठीक है, तो सलूम्बर जिले में लसाड़िया का पठार तथा जयसमंद झील ये दोनों स्थित हैं। ठीक है, और सराड़ा का किला भी सलूम्बर जिले में है। आगे देखते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर चौदह, थानेदार नाथू सिंह की छतरी किस जिले में है? सलूम्बर, भीलवाड़ा, बारा, सवाई माधोपुर। तो थानेदार नाथू सिंह की छतरी किस जिले में है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सॉरी सी हो जाएगा, बारा जिले में। ठीक है, आगे देखते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, चित्तौड़गढ़ दुर्ग किस पठार पर स्थित है? उड़िया के पठार पर, ऊपरमाल के पठार पर, मेसा के पठार पर और लसाड़िया के पठार पर। तो जो चित्तौड़गढ़ दुर्ग है वह किस पठार पर स्थित है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मेसा के पठार पर। और उड़िया का जो पठार है वह है आपके राज्य का सबसे ऊंचा पठार है जो कि सिरोही जिले में है। ऊपरमाल का पठार है जो बिजोलिया से लेकर पेस रोडगढ़ तक जो ऊपरी पठारी भाग है उसे कहते हैं हम ऊपरमाल का पठार। और लसाड़िया का पठार सलूम्बर जिले में है। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर सोलह, संत दादू दयाल की प्रधान पीठ किस जिले में है? जयपुर ग्रामीण, जयपुर शहर, दुद्दू और जोधपुर शहर। तो संत दादू दयाल जिन्हें हम राजस्थान का कबीर भी कहते हैं, उनकी प्रधान पीठ किस जिले में है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दुद्दू जिले में। ठीक है, आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्न में से किस शासक का जन्म मौजमाबाद में हुआ? सवाई जयसिंह, मानसिंह प्रथम, सवाई प्रताप सिंह, सवाई राम सिंह द्वितीय। तो निम्न में से किस शासक का जन्म मौजमाबाद में हुआ? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मानसिंह प्रथम। और वर्तमान में मौजमाबाद जो है वह आपके दुद्दू जिले में है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और राजस्थान का सबसे कम तहसीलों वाला जिला है दुद्दू जिला, जिसमें मात्र तीन तहसीलें हैं। और राजस्थान का सबसे ज़्यादा तहसीलों वाला जिला है जयपुर ग्रामीण। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में।
क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, लैला मजनू के मजार किस जिले में स्थित है? शाहपुरा, केकड़ी, ब्यावर, अनूपगढ़। तो लैला मजनू के जो मजार हैं वह है आपके ऑप्शन नंबर डी अनूपगढ़ जिले में। अनूपगढ़ जिले में और ध्यान रखना है, एक तो एक गुरुद्वारा बुड्ढा जोहड़, दूसरा है जैतसर केंद्रीय कृषि फार्म, तीसरा है लैला मजनू की मजार। ये तीनों चीज़ें अनूपगढ़ जिले में स्थित हैं। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल की नियुक्ति है? तो ध्यान रखना एक ट्रिक है नि, निकाय। नी से हो जाएगा नियुक्ति 155 में, का से हो जाएगा कार्यकाल एक सौ छप्पन में, ये से हो जाएगा योग्यता एक सौ सत्तावन में। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा एक सौ पचपन में। और एक सौ तिरपन में प्रत्येक राज्यपाल में एक, प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा। आगे देखते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर बीस, राजस्थान की प्रथम महिला मंत्री हैं वसुंधरा राजे सिंधिया, प्रतिभा पाटिल, कमला बेनीवाल, पार्वती गहलोत। तो राजस्थान की प्रथम महिला मंत्री कौन है? ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, कमला बेनीवाल। और वसुंधरा राजे सिंधिया के बारे में देखें तो राजस्थान की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। प्रतिभा पाटिल के बारे में देखें तो राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल थी। पार्वती गहलोत के बारे में देखें तो राजस्थान की प्रथम महिला डॉक्टर थी। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, राजस्थान का नाका किस जिले का उपनाम है? अजमेर, भीलवाड़ा, उदयपुर और चित्तौड़गढ़। तो राजस्थान का नाका या राजस्थान का हृदय या भारत का मक्का, ये सभी उपनाम है ऑप्शन नंबर ए अजमेर के। ठीक है, और भीलवाड़ा का मैंने भी बताया, वस्त्र नगरी, राजस्थान का मैनचेस्टर, राजस्थान की टेक्सटाइल सिटी आदि भीलवाड़ा के उपनाम है। तथा झीलों की नगरी, फाउंटेन और माउंटेन का शहर, और देखिए तो पूर्व का वेनिस या एशिया का वियना, ये सभी उदयपुर के उपनाम है। तथा राजस्थान का गौरव या दक्षिणी पूर्वी प्रवेश द्वार है चित्तौड़गढ़ जिले के उपनाम। आगे देखते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर बाईस, उड़िया का पठार किस जिले में स्थित है? डूंगरपुर, सलूम्बर, उदयपुर और सिरोही। तो उड़िया का जो पठार है वह राज्य का सबसे ऊंचा पठार है और ये ऑप्शन नंबर डी सिरोही जिले में स्थित है। आगे देखते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर तेईस, रिपीटेड क्वेश्चन है, राजस्थानीदार नाथू सिंह की छतरी किस जिले में है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बारह जिले में। ठीक है, आगे देखते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में।
क्वेश्चन नंबर चौबीस, नवल सागर झील कहाँ स्थित है? कोटा, बूंदी, बारा और शाहपुरा। तो नवल सागर जो झील है वह है आपके ऑप्शन नंबर बी बूंदी जिले में। ठीक है, आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, क्वेश्चन नंबर 25 और आज का अंतिम प्रश्न है हमारा, मनुस्मृति के अनुसार दुर्ग के प्रकार कितने हैं? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा छः। मैंने अभी बताया कौटिल्य के अनुसार दुर्ग के प्रकार है चार, मनुस्मृति के अनुसार दुर्ग के प्रकार है छः तथा शुक्र नीति के अनुसार दुर्ग के प्रकार है नौ। तो ये रहा दोस्तों हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की कृषि पर्यवेक्षक से संबंधित 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो चलो आज के वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, नेक्स्ट मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।